Hello students, welcome back to our channel Nirmala classes. हमने प्रीवियस वीडियो में अपनी 12.1 ख़त्म कर दी थी क्लास सेवन्थ की। आज हम 12.2 स्टार्ट करेंगे Algebraic Expression चैप्टर की। ठीक है, तो 12.1 में अपन को बस कुछ नहीं करना है, प्लस माइनस करना है एक साथ रखकर। टर्म्स जो लाइक टर्म्स है उनको एक साथ रखकर और जो अनलाइक टर्म्स है उनको एक साथ रखकर अपन को प्लस माइनस करना है। और अपन लाइक और अनलाइक छाटना पहले प्रीवियस वीडियो में देख लिया था 12.1 में कि कैसे करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है अपने पास में, simplify the combination, simplify the combination like terms. ठीक है, अपन को क्या करना है, इन कॉम्बिनेशन को सिंप्लीफाई करना है और लाइक टर्म्स को एक साथ रखना है। ठीक है, तो कर देते हैं। सबसे पहले क्या है अपने पास में ट्वेंटी वन बी, तो उसको नीचे उतार लेंगे ट्वेंटी वन बी। अब देखो कि इसके पीछे क्या है बी, तो बी ढूंढना है अपन को सेम टू सेम। और किसके पीछे है बी, देखो सेवन बी, थर्टी टू तो अकेला नंबर है, सेवन बी और फिर ट्वेंटी बी, तो सेवन बी को अपन लिख लेंगे साथ में सेवन बी। और कहाँ है बी, ये रहा माइनस ट्वेंटी बी। अब जो बचा हुआ है उसको बाद में लिख दो माइनस थर्टी टू। ठीक है, अब अपन है ना इनमें प्लस माइनस कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या हो रहा है ट्वेंटी वन प्लस सेवन। ठीक है, ट्वेंटी वन प्लस सेवन कितना होता है twenty eight B minus twenty B minus thirty two. अगली स्टेप में अपन क्या करेंगे ट्वेंटी एट माइनस ट्वेंटी, तो एट बी माइनस थर्टी टू। अब इसके बाद सॉल्व नहीं होगा क्योंकि ये थर्टी टू है और ये एट बी है, ये दोनों लाइक टर्म्स नहीं है तो ये आपस में कैंसिल नहीं होंगी, तो इसका आंसर हो जाएगा eight B minus thirty two. अब इसके सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं जो कि है minus Z square plus thirteen Z square minus five Z plus seven Z cube और माइनस फिफ्टीन जेड। ठीक है, सबसे पहले क्या उठाएंगे, पहला वाला साथ में रखेंगे माइनस जेड स्क्वायर लिखा। अब क्या करेंगे, इनके जेड स्क्वायर अपन ढूंढेंगे पूरे में, तो सब पहले इसके साथ में ही है जेड स्क्वायर, इसको साथ में लिख लेंगे माइनस थर्टीन जेड स्क्वायर, और जेड स्क्वायर ढूंढेंगे, है ही नहीं क्वेश्चन में और एक और। ठीक है, तो अब अपन क्या करेंगे, आगे वाले नंबर पे बढ़ेंगे, ये दोनों हो गए, ये बाकी है, तो इसको लिखते हैं माइनस फाइव जेड। अब जेड ढूंढेंगे, पीछे जेड है ना, जेड ढूंढेंगे तो ये रहा माइनस फिफ्टीन जेड। जो बचा हुआ है उसको बाद में लिख देंगे, क्या बचा है plus seven Z cube. Z cube Z square और जेड अलग अलग नंबर है, क्योंकि जेड स्क्वायर का मतलब होता है दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, जेड मतलब अकेला। ठीक है, इसलिए ये लाइक टर्म्स नहीं कहलाएंगी। अब देखो ये दोनों लाइक हैं तो माइनस प्लस माइनस होता है, थर्टीन में से अपन कितना माइनस करेंगे, जेड के आगे कुछ नहीं मतलब वन। ठीक है, थर्टीन में से वन माइनस करेंगे कितना आएगा ट्वेल्व। साइन आगे किस चीज़ का आएगा, जिसके पास बड़ा है, बड़ा कौन सा है थर्टीन, थर्टीन के पास प्लस का साइन है तो यहाँ पर प्लस का साइन आएगा। ठीक है, ट्वेल्व जेड स्क्वायर। अगला माइनस माइनस प्लस, तो फिफ्टीन प्लस फाइव कितना होता है ट्वेंटी, twenty Z. Sign किसका आएगा आगे? माइनस का, क्योंकि फिफ्टीन के पास जो बड़ा है उसके पास क्या है? माइनस, तो जो साइन माइनस का यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद क्या है? लास्ट में प्लस सेवन जेड क्यूब। अब इसके आगे सॉल्व नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि है ना तीनों कोई भी इसमें लाइक टर्म्स नहीं मिल रही है, तीनों अलग अलग टर्म्स है पीछे की, इसलिए यहाँ पर इसका ये आंसर हो जाएगा। तो थर्ड पार्ट देखते हैं इसका ही क्वेश्चन का। P minus P minus Q minus Q minus Q minus P, ठीक है। अब इसमें पहले अपन को ब्रैकेट खोल लेना है, क्योंकि ब्रैकेट की प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले क्या करेंगे, माइनस अपन को ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कराना है, तो पी को तो ऐसा कैसा लिखेंगे, माइनस, और यहाँ पर अंदर क्या है, प्लस है, तो माइनस प्लस माइनस हो गया, तो माइनस पी बन गया। ये माइनस है, ये भी माइनस है, माइनस माइनस प्लस बन गया, सॉरी यहाँ पर माइनस प्लस माइनस हो गया था और माइनस माइनस प्लस बन गया, तो ये क्यू का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा प्लस में। Same to same minus Q को ऐसा कैसा उतारेंगे, ये माइनस अंदर इंटू होगा तो माइनस यहाँ पर अंदर क्या है प्लस, माइनस प्लस माइनस, तो माइनस क्यू बन गया। Same to same minus minus plus, तो साइन चेंज होके प्लस का बन गया। इसलिए अब देखो एक साथ रखेंगे, तो पी को लिखा सबसे पहले, सबसे पहले वाला उतारा, पी जैसा ढूंढेंगे, पी बगल में ही है एक तो उसको ही लिख लेते हैं, और पी है ये रहा, इसको भी आगे ले आते हैं अपन, ठीक है। पी खत्म हो गया क्वेश्चन में। उसके बाद अपन किसके तरफ बढ़ेंगे, क्यू, तो इसको लिख देते हैं प्लस क्यू। अब क्यू ढूंढेंगे साथ में ही है इसके साथ में दोनों, तो उनको साथ में लिख देते हैं क्यू को, एक जिसी टर्म एक साथ लिखनी है अपन को। अब देखो प्लस माइनस करते हैं, plus minus minus P minus P, P क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है, पी माइनस पी जीरो, अब लिखने की जरूरत नहीं है जीरो। उसके बाद क्या बचेगा यहाँ पर, माइनस पी अकेला, तो माइनस पी अपन लिख देते हैं, ठीक है। अब इसमें देखो plus minus plus minus minus, मतलब क्यू माइनस क्या, क्यू क्या हो जाएगा zero, Q minus Q zero. इसमें भी क्या बच जाएगा अपने पास में आंसर, माइनस क्यू, तो इसका आंसर हो गया माइनस पी माइनस क्यू, ठीक है। फोर्थ वाले पे पढ़ते हैं, सॉरी एक बाय मिस, एक मिस्टेक हो गई अपन से कि अपना यहाँ पर क्या था, प्लस पी था ये, क्योंकि अपन ने यहाँ से लिया था प्लस पी, तो ये अपन ने माइनस लगा लिया। इस बात का आप भी ध्यान रखना एग्जाम के टाइम पे कि है ना ये माइनस प्लस की गलती ना हो, ठीक है, बाय मिस्टेक हो जाता है। तो पी पी माइनस क्यू इसका आंसर आएगा, क्योंकि अपन ने पी जो आगे लेकर आए थे वो प्लस का पी था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन फोर्थ पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। Three A minus two B minus A B minus A minus B plus A B plus three A B plus B minus A, ठीक है। सबसे पहले ब्रैकेट खोलेंगे, उसके बाद सॉल्व करना चालू करेंगे। तो ब्रैकेट खोलते हैं अपन, ये ऐसा कैसा लिखेंगे बाकी सब, two B minus A B. अब देखो ये माइनस अंदर इंटू होगा तो माइनस प्लस माइनस, तो minus A, minus minus plus, sign change होके क्या हो जाएगा plus B, minus plus minus, इसका भी साइन चेंज होके माइनस ए बी, बाकी वैसा का वैसा लिखेंगे।
माइनस ए। अब देखो पहला उठाएंगे, पहला क्या है अपने पास में थ्री ए, थ्री ए को उठाया, ठीक है। थ्री ए के पीछे क्या है ए, तो अपन पूरे क्वेश्चन में क्या ढूंढेंगे ए, पूरे क्वेश्चन में ए ढूंढेंगे। तो ए ढूंढते हैं, ए क्या है यहाँ पर, ए ये ये रहा माइनस ए, ठीक है, माइनस ए, और लास्ट में भी है माइनस ए अकेला पड़ा है, उसको भी ले आते हैं आगे, सारों को एक साथ लिया है। उसके बाद सेकंड नंबर उठाएंगे, ए खत्म हो गए तो माइनस टू बी, बी ढूंढेंगे पूरे क्वेश्चन में। ये देखो ए बी वाला बी नहीं, क्योंकि इसके साथ ए है तो ये अलग टर्म हो गई, अपन सिर्फ बी ढूंढ रहे हैं, तो बी ए रहा प्लस बी, और बी है ये रहा, एक और प्लस बी है, प्लस बी, ठीक है। उसके बाद क्या है, माइनस ए बी को उठाएंगे, minus A B, minus A B और है, ये देखो ए बी है ना पीछे, माइनस ए बी, और एक ये भी पड़ा है अपने पास में प्लस थ्री ए बी, इसको भी लिख लेंगे। अब अपने पास सारे के सारे नंबर खत्म हो गए, जो ऊपर थे बस उनको अपन ने जमा दिया है लाइक टर्म्स में एक साथ में, ठीक है। अब अपन प्लस माइनस करना चालू करते हैं, जो नॉर्मल आप करते हो। वन के ए के आगे कुछ नहीं है, मतलब यहाँ पर क्या है वन, इसको वन मानेंगे, वन ए, ठीक है। तो क्या है three A minus A minus A, ठीक है। थ्री ए पहले एक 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 करके कर लेते हैं, थ्री ए माइनस ए कितना होगा, three A minus A two A, फिर माइनस ए का वापस। अगला करते हैं minus two B plus B, minus plus minus, two में से माइनस करेंगे बी को कितना बचेगा वन बी, तो वन बी को अपन लिखेंगे बी। साइन किसका आएगा माइनस का, क्योंकि माइनस वाला बड़ा था। फिर क्या है पीछे आंसर प्लस बी, ये बचा। अब देखो minus minus plus, minus minus plus, तो A B plus A B कितना हो जाएगा टू ए बी। साइन किसका आएगा माइनस का, माइनस टू ए बी, और लास्ट में क्या बच जाएगा प्लस थ्री ए बी। इसको सॉल्व करते हैं आगे नीचे, ठीक है। टू ए में से ए माइनस करेंगे कितना बच जाएगा ए, माइनस प्लस माइनस, तो बी में से बी माइनस करेंगे कितना बच जाएगा जीरो, इसको लिखने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद माइनस प्लस माइनस, थ्री में से टू काट रहे हैं, ठीक है, थ्री ए बी में से टू ए बी माइनस कर रहे हैं, तो अपने पास कितना बच जाएगा प्लस ए बी। प्लस का साइन क्यों आया, क्योंकि थ्री कौन सा है बड़ा है, उसके पास साइन क्या है प्लस का, तो अपने पास आंसर क्या आ गया एंड में ए प्लस ए बी। और यहाँ पर एक क्वेश्चन खत्म हो गया। देखिए तो अब इसके ही फर्स्ट क्वेश्चन के अपन फिफ्थ पार्ट पे आ चुके हैं। इसमें भी अपन को एक साथ जमाना है, दिखने में बड़ा लग रहा है लेकिन होगा ये भी इजीली उसी तरीके से, हर क्वेश्चन में सेम पैटर्न लगेगा। सबसे पहले पहला नंबर लेंगे फाइव एक्स स्क्वायर वाई। अब क्या ढूंढना है एक्स स्क्वायर वाई पूरे क्वेश्चन में, तो एक्स स्क्वायर देखो ये वाला ध्यान रखना, अभी भी जगह चेंज कर दी है, ओनली जगह चेंज कर दी है, कंफ्यूज करने के लिए जगह चेंज कर देंगे, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर वाई सेम चीज़ है, बस इंटरचेंज कर दिया है, तो इसको लिखेंगे अपन plus three y x square, ठीक, ये आगे लिया है अपन। उसके बाद वापस ढूंढेंगे एक्स स्क्वायर वाई, ये देखो ये एक्स स्क्वायर वाई नहीं है क्योंकि एक्स अकेला है यहाँ पर और वाई स्क्वायर वाई की जगह पे वाई स्क्वायर है तो ये अलग क्वेश्चन हो जाएगा। तो ठीक है, अब कोई भी क्वेश्चन में एक्स स्क्वायर वाई नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। अगला कौन सा है? माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, तो इसको लिख देंगे माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। इसमें क्या ढूंढना है अपन को? एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर ढूंढते हैं। ये रहा एक तो प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, उसके बाद एक्स स्क्वायर नहीं, उसके बाद नहीं है। फिर क्या लिखेंगे? ये वाला तो अपन लिख चुके हैं, आगे उतार चुके हैं, इसका ध्यान रखना कि कौन सा नंबर आप आगे ले चुके हैं, उसको रिपीट में मत लिखना, ठीक है। उसके बाद ये वाला लेंगे अब minus three y square, minus three y square. इसमें क्या ढूंढना है अपन को? वाई स्क्वायर, एक तो ये रहा माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है, और कोई है? ये रहा माइनस थ्री वाई स्क्वायर, ठीक है, माइनस थ्री वाई स्क्वायर। उसके बाद है कहीं पर? नहीं, उसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं। उसके बाद अपन ये देखो अगला कौन सा बाकी नंबर है गया, ये उठा लिया था अपन ने एक्स स्क्वायर, हाँ ये अपन ने एक्स स्क्वायर आगे ले लिया, माइनस वाई स्क्वायर ये अभी ले लिया। अब अपने पास बचा है लास्ट में plus eight x y square, ठीक है। अब सारे नंबर लिख लिए, अब वापस प्लस माइनस जो नॉर्मली करते हो करना चालू करो। फाइव में से थ्री करोगे तो कितना जाएगा, क्योंकि देखो ये दोनों सेम लाइक टर्म्स है ना, इसलिए अपन इसमें माइनस कर प्लस माइनस कर रहे हैं, अपन अनलाइक टर्म्स में प्लस माइनस नहीं कर सकते। फाइव थ्री जा सॉरी फाइव में से थ्री प्लस करेंगे कितना जाएगा, five plus three eight x square y, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। एक्स वाई स्क्वायर भी लिख सकते हैं, वाई एक्स स्क्वायर या फिर एक्स स्क्वायर वाई भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगले पे बढ़ते हैं, माइनस प्लस माइनस फाइव में से कितना माइनस करेंगे, वन, क्योंकि एक्स के आगे कुछ नहीं, मतलब एक्स स्क्वायर के आगे वन है, तो फाइव में से वन का माइनस किया तो कितना आ गया, फोर एक्स स्क्वायर। माइनस क्यों लगाया, क्योंकि फाइव क्या है बड़ा है, उसके पास साइन है माइनस का, इसलिए माइनस लगेगा, माइनस फोर एक्स स्क्वायर। उसके बाद देखो माइनस माइनस प्लस, तो थ्री प्लस यहाँ पर कितना है वन, थ्री प्लस वन कितना हो गया फोर, तो माइनस का फोर वाई स्क्वायर। माइनस का साइन वापस क्यों लगा समझ गए, बड़ा वाला कौन सा है थ्री, उसके पास माइनस जो साइन होता है वो यहाँ पर लग जाता है। उसके बाद क्या है माइनस थ्री वाई स्क्वायर, ऐसा का ऐसा उतार देंगे इसको। फिर लास्ट में क्या है प्लस एट, ये अकेला इसलिए भी इसको भी ऐसा का ऐसा उतार देंगे। सॉल्व करते हैं। अब देखो ये दोनों अलग अलग टर्म्स हैं, इनको नहीं करेंगे, इनको ऐसा कैसा उतार देंगे, माइनस फोर एक्स स्क्वायर। अब देखो ये दोनों हो सकते हैं माइनस माइनस प्लस, क्योंकि दोनों के पीछे वाई स्क्वायर है इसलिए इन दोनों ये दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो minus minus plus, four plus three seven, ठीक है। तो ये क्या हो गया माइनस सेवन वाई स्क्वायर। उसके बाद लास्ट में क्या बचा plus eight x y square, तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। क्योंकि अब अब कोई भी अपन किसी भी तरीके से जमा ले प्लस माइनस अब नहीं कर सकते, सारी की सारी अलग अलग टर्म्स हैं, इसलिए ये यहाँ पर आंसर खत्म हो गया। इसके ही सिक्स्थ पार्ट की तरफ बढ़ते हैं, जो कि इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है, ठीक है। Three y square plus five y minus four minus eight y Minus y square minus four. ठीक है, इसमें भी ब्रैकेट खोलना पड़ेगा, ये वाला ब्रैकेट तो नॉर्मली खुल जाएगा। ठीक है, इसको नॉर्मली लिख देते हैं three y square plus five y minus four. इसके आगे कोई साइन नहीं है इसलिए देखो इसके आगे माइनस का साइन है तो माइनस अंदर इंटू कराएंगे हर एक में, तो माइनस प्लस से इंटू होगा तो क्या बनेगा, minus plus minus minus eight y, same to same minus minus plus, sign change हो गया, माइनस माइनस प्लस, ये भी साइन चेंज हो गया। सेम अब जम गया, अब एक साथ में पहला नंबर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, थ्री वाई स्क्वायर लिखा, वाई स्क्वायर ढूंढेंगे पूरे क्वेश्चन में, ये रहा वाई स्क्वायर, इसको आगे लेकर आएंगे प्लस वाई स्क्वायर। ठीक है, वाई स्क्वायर खत्म हो गए, अगले वाले नंबर पे बढ़ेंगे, क्या है अगला, प्लस फाइव वाई। ठीक है, अब पूरे क्वेश्चन में वाई ढूंढेंगे, ये रहा वाई, तो वाई को आगे लेकर आएंगे माइनस एट वाई लिखा, हो गया एट वाई खत्म वाई, तो अब क्या ढूंढेंगे नंबर, मतलब ये रहा माइनस फोर, अगला है ना, आगे बढ़ते जाना है आपको, माइनस फोर लिखा, अब फोर मतलब नंबर ढूंढेंगे, कोई सा भी नंबर चलेगा, ऐसा जरूरी नहीं फोर ही ढूंढना है, नंबर नंबर है अपने पास प्लस फोर, इसको आगे लिख देंगे, सारे के सारे खत्म हो गए, अब कुछ नहीं बचा, तो अब इसको सॉल्व करना चालू करेंगे, प्लस माइनस दोनों वाई स्क्वायर है इसलिए हो सकते हैं plus, three plus one, three plus one, तो क्या हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर। ठीक है, उसके बाद प्लस माइनस माइनस, तो एट में से फाइव माइनस करेंगे कितना आएगा थ्री वाई, और साइन किसका आएगा माइनस का, क्योंकि एट के पास है माइनस, बड़े वाले के पास। फिर देखो माइनस प्लस माइनस, फोर में से फोर माइनस करेंगे कितना आएगा जीरो, वो लिखने की अपन को ज़रूरत नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या हो गया last, four y square minus three y, इसका ये आंसर खत्म हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर ये एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन खत्म हो गया। नेक्स्ट वीडियो में अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेकंड वाला इसका। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमको सपोर्ट करें। Thank you.